Hello everyone, this is Shaheen, welcome to Vision Map. Students, आज के इस 5 मिनट gk में हम देखेंगे ओल्ड नेम्स और New Names पर। जो भी प्लेसेस हैं, जो भी कंट्रीज़ के नाम हैं, जो भी स्टेट के नाम हैं, वो सबके जो भी ओल्ड नेम थे और जो करंट नेम है उसके बारे में देखेंगे। तो चलिए टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो शुरू करते हैं। तो पहला है इथोपिया, इसका पुराना नाम था एबिसीनिया। अंकारा, और इसका पुराना नाम था अंगोरा। ये अंकारा तुर्की का कैपिटल है। अगला है संभाजी नगर, इसका पुराना नाम था औरंगाबाद और करंट नेम है संभाजी नगर। नेक्स्ट है वाराणसी, जिसका पुराना नाम था बनारस, अभी वाराणसी हो गया है। Varanasi is located in UP and it is also known as Kashi. Next है मुंबई, इसका पुराना नाम था बॉम्बे, अभी इसे मुंबई बोला जाता है। अगला है म्यांमार, जिसका कि पुराना नाम बर्मा था। कई सारे कंट्रीज में अभी भी इसे बर्मा ही बोला जाता है, लेकिन अभी इसका जो New Name है वो है म्यांमार। नेक्स्ट है कोलकाता, जिसका कि पहला और पुराना नाम था कलकत्ता। अगला है कोझिकोड, जिसका कि पुराना नाम कैलिकट था। कोझिकोड केरला में लोकेटेड है। नेक्स्ट है कानपुर, जिसका कि पुराना नाम था कॉनपुर। कानपुर लोकेटेड है यूपी में, उत्तर प्रदेश में। अगला है मध्य प्रदेश, इसका पुराना नाम था सेंट्रल प्रोविंसेस। मध्य प्रदेश का कैपिटल है भोपाल। नेक्स्ट है चेन्नई, जिसका कि पुराना नाम था मद्रास, अब इसे चेन्नई के नाम से जाना जाता है और ये तमिलनाडु में है। अगला है पनाजी, जो कि पहले कहलाता था पंजिम, अब पनाजी के नाम से जानते हैं और ये गोवा में लोकेटेड है। Panaji which is the capital of Goa, ये गोवा का कैपिटल है। अगला है पलक्कड़, जिसका कि पुराना नाम था पालघाट, अब इसे पलक्कड़ के नाम से जाना जाता है and Palakkad is a city which is in Kerala. Next है पुणे, जो कि पहले पूना के नाम से जानते थे, ये पुणे है and it is the second largest city in the state of Maharashtra after Mumbai. Next है जिम्बाब्वे, जिसको कि रोडेशिया के नाम से जानते थे पहले और अब जिम्बाब्वे है। इट इज़ इन अफ्रीका, जो कि अफ्रीका में स्थित है। अगला है थाईलैंड, जिसका कि पुराना नाम था सियाम और अब ये थाईलैंड के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश, इसका पुराना नाम था यूनाइटेड प्रोविंसेस और अब है उत्तर प्रदेश। अगला है उत्तराखंड, जिसे कि उत्तरांचल कहते थे पहले, अब उत्तराखंड के नाम से जानते हैं एंड इसका कैपिटल है, विंटर में कैपिटल है देहरादून और समर में इसका कैपिटल है गैरसैन। अगला है रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो, जिसे कि पहले जानते थे जायरे के नाम से और अब है रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो। ये सेंट्रल अफ्रीका में लोकेटेड है रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो। अगला है श्रीलंका, इसका पुराना नाम था सीलोन और अब है ये श्रीलंका। नेक्स्ट है कोची, जिसे कि कोचिन कहते थे पहले। नेक्स्ट है इस्तानबुल, जिसका पुराना नाम था Constantinople. Istanbul is a city which is located in Turkey, तुर्की में लोकेटेड है ये। नेक्स्ट है ढाका, जिसे कि पहले कहते थे डक्का। ये लोकेटेड है बांग्लादेश में and it is the capital of Bangladesh. Next है इंडोनेशिया, इसको पहले कहते थे डच ईस्ट इंडीज। नेक्स्ट है ताइवान, जिसका पहला नाम था फॉर्मोसा नेक्स्ट है गुवाहाटी, जिसका पहला नाम था गुवाहाटी। नेक्स्ट है घाना, जिसका पुराना नाम था गोल्ड कोस्ट। अगला है गुरुग्राम, जिसका पुराना नाम था गुड़गांव। गुरुग्राम हरियाणा में स्थित है। नेक्स्ट है दी नीदरलैंड, जिसका पुराना नाम था होलैंड और अब है ये दी नीदरलैंड। इसका कैपिटल है एम्स्टर्डम, नीदरलैंड का कैपिटल है एम्स्टर्डम। अगला है जबलपुर, जो कि पहले कहलाता था Jabalpur and Jabalpur is located in the state of Madhya Pradesh, ये मध्य प्रदेश में लोकेटेड है। अगला है मलागैसी, जो कि पहले कहलाता था Madagascar and it is located in South Africa. अगला है मलेशिया, जिसको कि पहले कहते थे मलाया और अब है ये मलेशिया। अगला है इराक, जो पहले कहलाता था मेसोपोटामिया और इसका कैपिटल है बगदाद। इराक का कैपिटल है अभी बगदाद। नेक्स्ट है जापान, जो कि पहले कहलाता था निप्पॉन और इसका कैपिटल है टोक्यो। जापान का कैपिटल है टोक्यो। अगला है उड़ीसा, जो कि पहले कहलाता था उड़ीसा एंड इसका कैपिटल है भुवनेश्वर। नेक्स्ट है बीजिंग, इसका पुराना नाम था पेकिंग और अभी है बीजिंग। नेक्स्ट है ईरान, जो कि पहले पर्सिया कहलाता था, अब इसका न्यू नेम है ईरान और ईरान का कैपिटल है तेहरान। अगला है पुडुचेरी, जो कि पौडीचेरी पहले कहलाता था और इसका करंट नेम है पुडुचेरी। नेक्स्ट है यांगोन, जो कि रंगून कहलाता था पहले और अब है यांगोन। अगला है हवाई आइलैंड, जो कि पहले इसका पुराना नाम था सैंडविच आइलैंड और करंट में है हवाई आइलैंड। नेक्स्ट है शिमला, जो कि पहले कहलाता था Shimla and Shimla is the city which is located in Himachal Pradesh. Next है तिरुवनंतपुरम, जो कि पहले इसका नाम था त्रिवेंद्रम। नेक्स्ट और लास्ट है विशाखापट्टनम, जिसका कि पहला नाम था विशाखापट्टनम। सो गाइज वीडियो यही एंड होता है, मिलते हैं नेक्स्ट 5 min gk में। अगर आपको वीडियो पसंद और हेल्पफुल लग रहा हो तो आप वीडियो को शेयर ज़रूर किया करें एंड लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।